तो पुश्चन आपको दिया हुआ है कि आप बाड़ी ओफ लेंग्ट 6 cm ठीके सो एच दिया हुआ है आपको हाइट ऑप बाड़ी दिया हुआ है यह प्लस में ही लेते हैं अपन अब्जेक्ट का साइज तो 6 cm इस प्लेज 10 cm फॉर्म के मिरर तो यह दिया हुआ है आपको यू तो इसमें पूछा है आप से कि फाइंड पोजिशन साइज एंड नेचर आप दो इमेज ठीके सो यू के अप्लाया मिरर फॉर्मला से भी स्वाल हो जाएगा बट यह एर अप्लाइंगा न्यूटन्स फॉर्मला जो कि क्या होता है एक्स वाइज इकल टू एफ स्क्वार है तो इसके लिए एकिल डाइगर्म कर लेते हैं हम एक्स के मिरर में बनाले थाख और इसके पौल यह से फॉकस है तो यह ले लेते हैं फोकस एफ ठीक है और यह जो फोकस है अच्छा आप जब डाइग्राम्स मनाओ तो वेल्यूज सिद्व करना घ्र एक सब्सक्राइब यहां पर अबजक्त से यह आपको है एक स्वाइब इसक्टार में चाहिए जोकी इसे अपके पास दूसरा आपको चाहिए अब्जेक्ट डिस्टेंस फ्रॉम्द फोकस तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फ्रॉम्द फोकस ही हो जाएगी ठीक है और यहां पर एक्स की वैल्यू तो आप पूट कर दोगे 10 वाई की वैल्यू आपको अब फोकल लेंग तो 20 का स्कॉर्ण यहां से वाई हम पता करेंगे तो वाई आजाएगा आपका 20 इंटुट टुट एंडिवाइट पाइट यहां से 40 सेंटीमेटर आपका प्लस का आ रहा है तो यह जो डारेक्शन यह प्लस की डारेक्शन ही यह प्लस एक्स लेते हैं उपर क ठीक है तो 40 सेंटीमेटर लेना है आपको और यह जो डिस्टेंस से किस से है फोकस से इस राइट साइट के डारेक्शन में जाना है आपको ठीक है और कितना आना है 40 सेंटीमेटर यहां से मतलब यह लिया आपने कि यह ट्वंटी है आपका तो ट्वंटी का आल्मोस्ट डबल कर दो ठीक है तो यह आपके पास आजाएगा 40 सेंटीमेटर यह यह इमेज बन गई आपकी 40 सेंटीमेटर पर अगर आप डिस्टेंस हमें कहां से चाहिए होती पोल से आप देना चाहूंग तो पोल से कितनी आ जाएगे टिस्टेंस 20 सेंटीमेटर आएगे ना 20 तो यह हो गया आपका कंप्लीट कितना आ रहा है 40 सेंटीमेटर आ ठीक है तो आप यहां से सौल करोगे तो यह आगया आपका माइनस 10 सेंटीमेटर और वी जब आप लिखोगे कितना आपका टानों और मैगनेफिकेशन लेना चाहूंग मैगनेफिकेशन आपन एच इस इकल टो मैइनस वी अपॉन यूव सिपाम्याया निकाल सकते हैं यहां से एम इस इकल टो इसको कैंसिल कर लो इसको कैंसिल कर लो तो कितना रहा है मैंनिफिकेशन अगया है तो हाइट लिकाल लो गया आप एज इस इकल टू कितना हो जाएगा एज इस इकल टू है जाएगा एज जो है वह सिक्से तो ट्वैल इसकी आपकी अचाई तो आप से पूझा था पॉजिशन तो पॉजिशन क्या है बिहाइंड ता मिरर आप तुन्ती सेंटीमिटर पर दूशरा साइस आप देखी दो डबल हो रहा है वह त्वाइस हो रहा है सा अगे देखो Nature of the image तो नेचर ता आपको दीखिए रहा है वर्टॉल एंड और व्यसे भी आपका पॉजिटीव आ रहा है ठिके तो पॉजिटीव अगर आता है तो इमेज जो मतली हो कि यह वर्टुल एन्ट एर्टुल एरेक्ट होती है प्लस का साइन क्या होताथा था और तो जो आ रहा है यह तो इस तरह से जो इसका अंसर बनेगा यह जो इसके सो यू के इस तरह से इस तरह से इस तरह से इंटिफाइए करने में तो आप यह लगा दो आप यह जो है आपकी स्क्रीन पर कैप्चर हुरी है तो इमेज जो है आपकी कहा रियल इमेज यहां से अपने क्या हिंट मिला इमेज जो है वह रियल एंड इमेज तो इसक्रीन पर कैप्चर हो रही है तो क्या होगी आपकी रियल इंवर्टेड इमेज विद मैंगनिफिकेशन टू अब यहां पर क्योंकि आपकी रियल इंवर्टेड है तो मैंगनिफिकेशन किसमें आएगा माइनस में आएगा माइनस टू यह थोड़ा आपको दिहान रखना है तो आपको बताना है कि इसकी फोकल लेंग कि क्या होगी कैल्कुलेट दवोकल लेंग डविट इंडिटर्माइन इप इस कौन के और कॉंट वेक्स तो यह पता करना है ठीक है तो यू आपको दिया हुआ है Magnification आपको दिए यह आप जानते Magnification का फॉमला होता है M is equal to minus V upon U ठीक है तो M की value minus 2 है minus तो आपके वाज नहीं हा रही है minus V की value अभी भी हमें find out करना है U की value कितनी है minus 15 ठीक है इससे minus से minus cancel हो जाएगा तो V is equal to आपके पास आजाएगा minus 30 सेंटिम्टर ठीक है वी कितना आगया आपके पास वी इस इकल टू minus 30 सेंटिम्टर वी आगया तो focal link find out हो जाएगी फोकल लेंक क्या ओगी वन अपन एफ इसी कल टू वन अपन यू प्लस लगा दोगे आप ठीक है तो वन अपन यू यू कितने आपका minus 15 ने प्लस वन अपन पूंट पिप कितना आ रहा है माइनस थर्टी आ रहा है आपके पास ठीक है तो तो माइनस थी डिवाइड वाइट वाइड वाइड थर्टी तो लेक्टर और जो झाहिन है नेगेटिव साइन हमें बताएगा कि जो मिरर को सब्लेंग नेगेटिम और फॉकल लंग्ट व्ल भी माइनस टेंच सेंटीमिटर और मिर जोगा कुंसा का कौन के मेरा ठीके अबजेक्ट इस प्लेज ऐस फिप्टीन सेंटीमिटर इन इरेक्ट इमेज और साइज आएगा तो प्लस फाइब सेंटिमेटर लेंग नेचर पूकल लेंग नेचर अब जो ऑचेक्ट साइस एच डिया हुआ है प्लस फिप्टीन सेंटिमिटर या ऑबजेक्ट साइज ने पूछा हुआ है आप से कि फूकल लेंग्ट सबसे पहले क्या करो एम ही निकाल लो इसमें एश जाए अपां एच इसकेस में बी निये है अपने पास ठीक है तो वी निकाल लेते है थी अब एक देश अपॉन एच देन माइनस यू एडियू वाइनस फिटीन थी माइनस फिटीन होगा इस थी के एच देश फाइफ है और एच फिटीन ठीक है इससे यह और 15 से 15 चैनल जाएगा आप तो आ रहा है वाएफ फाइफ सेंटिमितर वी आ गया तो फॉर्मुला लागा एलरा वीजिगल तो माइनस फिटीन प्लस फहनपन वी देखो कितनா रहा है ऑल लेते यहां से तो माइनस वाण प्लस स्श्वीं खीक हैं तो Pastल इना जाएगा7 गया और एक लिका लोग यहां से तो 1510 ऊट्टीन बाई इसिवन पॉइंट फाइब सेंटिमीटर और यह प्लस का अगर आ रहा है आपकी फोकल लेंग प्लस आ रहे तो जो मिरर उगा और कौन सा अपका कॉन्वेग्स मिरर ठीक है तो यही पूछा था इन्होंने डिटर्माइन दा फोकल लेंग तो आपके आरिये 7.5 सेंटिमीटर और नेचर आप दा मिरर नेचर आप दा मिरर पॉण विश्चन है जब आप शुरू-शुरू में यह पढ़ते हो सारी चीजिए तो 10 class की level का question है 10 class में इसको थोड़ा सा अच्छा question कि देंगे ठीक है बड़ा basic सा question था यह answer आजाएगा आपको जो आपने answer सही भी करएगा तो इस तरह से क्या कॉनके मिरर और वोकल लेंग 10 सेंटीमीटर कॉनके मिरर दे रखाया आपको तो ऐप नेगे तो एगी तो माइनस 10 सेंटीमीटर रूंट अट्रेंग तो आराम से करना तुमाग को थंडा रख्के एक लाइन उसकी देखना ध्यान से यह आपको दिखा 20 सेंटिमिटर तो प्लस का 20 सेंटिमिटर कर देते हैं तो दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है पीवन पीटु यह जो डिस्टेंस आपको दे रेखिए यह 20 सेंटिमिटर है क्यों के मिरर इस ओप्जेक्ट को प्लेस किया हुआ है और यह ऑबजेक्ट आपका कितनी दिस्टेंस पर है वाइब सेंटिमिटर पर वाइब सेंटिमिटर लिग दिया है तो हम क्या कर रहे हैं फर्स्ट रिफ्लेक्शन कौन के मिरर से ही ले रहे हैं तो हमारे लिए यह अब्जेक्ट हो गया तो यूवन इस इकल टू कितना हो गया माइनस फाइब सेंटेमेटर अब आप देखो वे बिना रे डाइग्राम के इनको इन को सॉल करना हूं किसे आप ल तो मिरा रहे हैं उसकी फोकल लेंक्ट है माइनस टेन तो हम अगर लिका लिका लें मेज वन अपॉन इस इकल टू किता जाएगा तो यह थोड़ा और स्वाल करते हैं यहां से माइनस वन आ जाएगा और यह प्लस का कितना हो जाएगा माइनस माइनस प्लस हो गया फाईव डू जा टैन तो यह गया तो माइनस वन एन प्लस तू प्लस वन गपाई 10 संतिम्दर निमाग ठंडा सब्सक्राइब और यहां पर कहीं पर बनेगी इसको मैं आइवन कर देता हूं और यह जो डिस्टेंस यहां से यहां से यह आगई आपके और यह जो आइवन इमेज बनी है यह आइवन इमेज जो बनी है इस विल वर्क एज़ा और जा अब्जेक्ट पोर्दब कॉंवेक्स मीर इसको ले इसमें कॉंवेक्स मिरर को लिए अब इसके लिए आप यहां पर अब्जेक्ट डिस्टेंस जो होगी यह आपका कॉन्वेक्स मिरर है तो इस तरह से है ठीक है तो डिस्टेंस आप देखो फूल से लेकर यह आई वन अब अब ऑब्जेक्ट का काम करेगा कॉन्वेक्स मिरर के लिए तो पीटू से लेकर आई वन तक की अगर हम डिस्टेंस ले तो तो पहले तो पीटू कर लो और यह 30 और हमारा साइन कंवेंशन क्या बोलता है कि इन फ्रंट आप दा मिरर नेगेटिव लेना है तो इन नेगेटिव लेना है तो माइनस 30 सेंटिमेटर आड़े यूटू आगया आपके पास तो वान अपॉन आपको लिकालना है वी तू त सबस्कित लेना है तो हमेए सब कुछ सेकेंड आले पॉल से लेना है ठीक है तो वान अपॉन एफटू आपका प्लस का 20 है माइनस वानपों एफटू किटना आपका माइनस 30 है ठीक है तो यहां से हम ले लेते हैं फर्टी इंटू टून्ती कर देता हूं इसको टुन्ती तो यहां से आपके बास पुछेगा 50 डिवाइड थर्टी इंटू 20 जीरो से जीरो कैंसे कर लो फाइव से सिक्स टाइम यह कैंसिल कर लो थैक्ष के बीटु जो आपका आएगा यहां से एक बीटू विल एकल टो फ्लस त्वेल सेंटीमिटर था प्लस त्वेल सेंटीमिटर तो यह तो केस था यह नहीं वह गेस लिया था जिसमें की दिस दाइस रें तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा यहां पर थोड़ा कलर सेंज करने ताक्कि आपको फॉर्स्ट केस अगर यह केस टू डिसकस करें जिसमें कि पहला जो मिरर क्या है कॉन्वेक्स मिरर देखो आपको प्रॉसेस समझ में आ गया ना अब अगर हमारा पहला मिरर जो है वो कॉन्वेक्स मिरर यह रहरा है तो अब्जेक्ट के डिस्टेंस क्या होगी इस से ज्योगी वह यूवन होगा तो कि अब यह कैसे लिका लोगे आप तो देखो यह फाइब सेंटीमिटर है यह जो इसने और टोटल कितना दिया हुआ है तो यह माइनस फिप्टीन सेंटीमिटर आजाएगा और आपको दीव यह आप लेंग है वह तो आपको दीव यह फोकल लेंग किती है कॉन्वेक्स मिडर क कि देखो आप यह फ्लस टॉंटी सेंटेमिटर यहां से आप वन अपन निकालोगे तो क्या इगा फ्वन माइनस वन फ्लस का टॉंटी है कि यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगा वाइंगा थोड़ा और सॉल करने इसको इधर ही तो उन पन इसी कल दू लेलो आप ट्वंटी इन तू फिफ्टीन हो जाएगा यह और यह आपको ट्वन्टी प्लस 15 जो आएगा आपका यह आ पास वीवन इस इकल टू प्लस ठीके वीवन इस इकल टू प्लस शिक्स्टी बाइस सेविट तो यह आपने जब प्लस रिफ्लेक्शन किससे हुआ आपका कॉन्वेक्स मिरर से हुआ अच्छा आगे हम सॉल करें इसी को अब सेकिंड जो रिफ्लेक्शन होगा किससे हो रहा है अब कॉन के मिरर के लिए जब मुझे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस सही होगी इसको लोकेट करना हिसक् Bombard पड़े और अब्जेक्शन के यह बिए तो हैं और मेर नहीं से इसके लिए आपज़ेक्ट डिस्टेंस में क्यूब क्सक्व करूब लिए तो अब्जेक्ट डिस्टिंस के आएगी है 20 और प्लस 60 बाइब सेवन अब यह इन फ्रंट ऑफ द मिरर के लिए सॉल कर रहे हैं तो किसका आएगा यह माइनस का आएगा तो इसको थोड़ा सॉल किया जाए तो यह माइनस यह आपको पता ही था कौन के मिरर के लिए कितना माइनस सेंटीमेटर नहीं इसी को कंटिनीव रखते हैं वन अपॉन वी लिगालते हैं अपना नापन अपन अफ्टू मतला माइनस टैन ठीक है टिक है यह गया आप पर 1 upon 2 is equal to one upon f2 and minus 1 upon YouTube YouTube किता आपका minus 200 by 7 तो यह minus और minus से प्लस हो जाएगा थोड़ा और इसका आगे सॉल करते हैं तो minus 1 by 10 यह बनेगा आपका और plus 7 divided by तो हंड़े जाएगा यह तो यह बच्छे का आपका माइनस ट्वंटी और प्लस सेविन तो अब यह देख लेगा वन अपॉन पून पीटू की वैलू है तो यहां से जो वीटू आएगा आपके पास जब आप पीछे की स्टडी करते हुए पीचे की चलुंजेडी कर रहे हो तो के आप आके कॉंपटिशन की तयारी कर रहे हो तो पीचे की क्लास से चाहिए आप पीचे की आप सब सुनों पीछे की ग्लास से स्टडी करके आ रहे हो तो यह जो थोड़ी बहुत कैलकुलेशन होती है यह आपकी स्ट्रोंग होनी चाहिए यहां आकर आप यह नहीं कह सकते कि यह तो यह डिवाइड करना इस लेना यह नहीं आता तो आप पीछे आपके दिक्कत है आप महां से सी अब यहां पर आके क्या चैलेंजिस है जो मैं कहता हूं कि इस लेवल पर कैलकुलेशन वगेरा यह सब तो आपको आनी चाहिए कि पीछे आप लर्न करके आयों यहां आकर क्या चैलेंजिस है कि जब आप इस तरह के कॉश्चन कर रहे हो तो आपका कॉंसेप्ट अच्छा हो तो क्या होगा कंप्लीट कोश्चन ही आपका रॉंग हो जाए तो दो तीन चीजे धियान रखना फॉर्मले अब आई होप के इस लेवल पर इतने कुश्चन तो आपने खुद नहीं कर लिए अभी के आपको आते ही है दूसरा जो थोड़ी मामली सी कैलकुलेशन है यह कैलक अछुद तो थीतनी प्रेक्टिस कर mau cose के लिए तो पेले जाता है मैसमें जितनी प्रेक्टेस करोगा आप अच्छे हो ते जाओ तीसरी जिस recognition नडी उसक्रावी्ट करें थखिए जिन में के भी correct है